प्रण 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 जरूरी होता है जी हाँ आपने सही सुना हम आज की डेली राशी फल की बात कर रहे हैं ये प्रेडिक्शन चेंदे राशी पर आधारित है सबसे पहले आज की दिन जिनका हापी बज्जे है या फिर्मारिज अनुवर्सरी है उनको मेरी तरफ से धेर सारी बधाई हो तो चलिए शुरू करते हैं अपर ये सपनों को जिन्दा रखिए अगर आपके सपनों की जिंगारी बुझ गई है तो इसका मतलब ये हैं कि आपने जीती जी आत्महत्या कर ली है सपने देखिए और उन्हें पूरा करने के लिए लगातार मेहनत कीजिए आप अपना सपना जिरूर पूरा कर लेंगे जारतल लोग उतने ही खुश रहते हैं जितना वो अपने दिमाग में टै कर लेते हैं आप भी अपना दाइरा बड़ा कीजिए और दूसरों को किसी न किसी रूप में खुश रखिए संगर्श इंसान को मजबूत बनाता है चाहे वो कितना भी कमजोर क्यों ना हो हिम्मत रखिया भी जनाब आप सब कुछ कर सकते हैं जो बाकी लोग कर सकते हैं चाहिए तो बस जनून मेहनत और पक्का इरादा अपने मिशन में कामयाब होने के लिए आपको अपने लक्ष की प्रती एक चित निष्ठावान होना ही पड़ेगा तभी तो जीत आपकी होगी सफलता हमारा परीचे दुनिया को करवाती है और असफलता हमें दुनिया का परीचे करवाती है जो नहीं है हमारे पास वो खाब है पर जो है हमारे पास वो लाजवाब है इसलिए आपको भी हमेशा परमात्मा का शुकरियादा करना चाहिए तो चलिए बात करते हैं आज के बेली राशीफल के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आज आपके लिए शुब रंग रहने वाला है नीला याने की ब्ल्यू और शुब अंक रहने वाला है साथ आज जो हैं आपको अपने काम पर बहुत ज़ादा फोकस करने की जरूरत पड़ सकती है कुछ मसले ऐसे भी हो सकती है जो केवल आप ही सुलजा सकते हैं और कोई नहीं सुलजा सकता अपने एगो और अपने मत भीदों को दूर रखकर अपने काम को प्रात्मिक्ता सबसे पहले दीजेगा आज कई लोग फैसना लेने के मामलों में आप पर निर्भर भी रह सकते हैं ये तो अच्छी बात है आपके लिए आपके रिष्टे आज आपके कुछ बातों से प्रभावित हो सकते हैं इसलिए आपको अपनी वोल चाल में थोड़ा सावधानी बटनी होगी अपने लोगों के साथ अपनी बाचित खुले दिल और दिमाग से करें अपनी जो चीजें हैं उनको खुल कर बताईए कि आप क्या चाहते हैं आज जो हैं चंद्रमा का संचरण और राशी स्वामी मंगल की लाभाव में स्थिती बहुत ही उत्तम ग्रह स्थिती बना रही है जारतर जो ग्रह हैं आपको बहुत कुछ बहतर देने की कोशिश कर रहे हैं और ये सब चीजे जो हैं किसी भी तरह से आपको मिल सकती हैं इसलिए समय का भरपूर फाइदा उठाएं सदोपियों करें तो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा राशिय में इस ठिप चिंद्रमा कभी-कभी भावो का मनहस्तिती बनाएगा आज के दिन जिसकी वज़े से कोई फैसला डावा डोल भी हो सकता है अलस्य भी हो सकता है जिसकी वज़े से कोई काम भी आपका टाल सकते हैं आप इन सबी बातों का आपको ध्यान रखना ही होगा आज स्टूडन्स के लिए जो समय है वो थोड़ा मिला जुला कहा जा सकता है आज का दिन जो है आपकी कुशलता और योग्यता के परदर्शन के लिए भी हर तरह से अनुकुल दिख रहा है ऐसे योग बने हुए है आज का है अपनी नीजी उनती और आर्थी सिद्रता बाने का है यानि जो आप चाहते हैं वो आज से ही अभी से शुरू करें तो निश्चे ही सफलता मिल सकती है आपको अपने लोगों को बहतर तरीके से संभालना होगा इसे आपके रिष्टों में जो हैं और भी ज़्यादा प्रगारता आने की संभावना दिख रही है आज कल आपका अपने खुद की उपर विशेश ध्यान देना आपकी व्यक्तित्व को निखा रहा है आज कल कुछ आपको अपने परस्नालिटी को निखाने के विए भरसक प्रयास कर रहे हैं अपने लुकिंग अपने स्टाल को भी चेंज कर रहे हैं साथ इसाथ जो हैं अनिक्षेत्रों में भी उन्ती के लिए प्रयास रख है वक्त आपके पक्ष में ही रहेगा आज की दिन, आज आप अपनी प्रभाविशाली वानी द्वारा परेस्थितियों को जादा अपने पक्ष में करने के लिए सब्ल रह सकते हैं। यानि आज आप अपनी मधुरवानी से, अपने चीजों से, जैसे आप दूसरों को बताते हैं, उसे आप काफे लोगों को अपनी और आकर्शित कर पाएंगे, जैसे आपकी जो काम हैं, वो जल्दी से बनते चले जाएंगे, और लोग भी आपकी बात माल लेंगे. कभी-कभी आपका अर्तिदिक स्वार्थी हो जाना, मित्रों के साथ समन्द आज भी गार सकता है, याद रखिए, मित्र बारबा नहीं मिलते, इसलिए आप स्वार्थी मत होएं, उनसे दिल से रहिए, दिल के साथ अब बाते करें, आज किसी यात्रा या घोमने फिनने से बच कहीं भी बाहर मत जाएं, खास कर बोड़े और बच्चें मत जाएं तो बहदर होगा, कोई लाब तो नहीं होगा, बलकि काम का नुफसान भी हो सकता है, आधिक भावुकता से भी आज आपको जो है वो बचना होगा, आज आप में से कुछ लोगों के लिए बहुत दिन खास रहने वाला है, क्योंकि खास लोगों से मुलाकात हो सकती है, या फिर किसी पुराने दोस्त का आज फोन भी आ सकता है, जिसकी वज़े सो है, आज का जो दिन है आपके लिए यादगार सावित हो सकता है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, लग लाइफ के बारे में, पते-पत्नी के आपसे समंदों में आज मधुर्ता दिख रही है, फिजूल के प्रेम समंदों में अपना समय बरबात ना करें, यानि कि अगर आप सीरियस हैं, तभी आप इस रिष्टिय को आगे बढ़ाए, पने ऐसे फ्लाटिंग करने से कोई भी खास फायदा नहीं देखने को बिलेगा, उल्टा समय की बरबाती होगी, अपने प्रेमी को उन्हें विशेश महसूस करवाने के लिए उन्हें एक व्यक्तिगत नोट लिखे, यानि कि आप सोचल साइड्स के द्वारा भी उन्हें समेसेंज कर सकते हैं, या फिर आप लैटर भी सकते हैं आज पती-पत्नी के सबंद सोहाध्य पूरण भी रहेंगे, घर में महमान का आगवन वातावरण को मनुरंजन बना सकता है, या फिर कोई खुशी की ऐसी खबर मिल सकती है, जिसे वातावरण में खुशाली चाह जाए, यसे मांगली का कारी समंदी यूजना भी बन सकती है आज अपने अहंकार को अलग रखीगा, क्योंकि ये आपके रिष्टी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, क्योंकि जहाँ अहंकार होगा रिष्टे में, वहाँ कभी में रिष्टा ठहर नहीं सकता, इसलिए रिष्टी को संचुई रखी, जैसे माला में मोती होते है बढ़ते हैं आगे हम करियर और विजनस की दरब, तो आज करियर विजनस कहता है कि नौकरी पेशा व्यक्ति अपनी जौब बदलने के लिए कोशिश ना करें, क्योंकि जहाँ भी जाएंगे परिस्थितिया नहीं बदल सकती हैं, इसलिए प्रेजन टाइम में जो चल रहा ह उसी पर कारे करें, जहां पर आप अब जौब कर रहे हैं, किसे बाहरी व्यक्ति का हस्ताक शेप ना होने दे, अगर कोई बाहरी व्यक्ति हस्ताक शेप करता है, तो इससे आपको ही नुकसान हो सकता है, या फिर आप से बॉस में नराज हो सकते हैं, आपको काम पर बहुत ही ज़्याद देना है, क्योंकि आपकी टीम को आपकी आजपास रहना बेहत पसंद है, अपना कम्मुनिकेशन बहुती सबस्च रखे, साफ रखे, जिसे दूसरों को समझने में असानी हो सकती है, कारेसल से भेजे गए माल की किसी वज़े से वापसी भी हो सकती है, किसी वज़े से कोई नुकसान चोटा मोटा आपको उठाना पर सकता है आपको हर चीज का ध्यान रखता होगा अपनी कस्टमर की धिंकिंग का कस्टमर की दिमान का अच्छे से ख्याल रखिए तो बैटर डिजल्ट आपको बिजनस में देखने को मिल सकते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो आ ही काम करें जैसा कि उन्होंने बोला है आपको आपके बारिक विचार है उनको आपकी भागी दरद्वारा अप्रोव किया जा सकता है फाइनेशल मामलों में आप काफी समयदारी से काम लेंगे आज आप काफी हद तक सेविंग्स कर पाएंगे चाहे वो जौब कर रहे हैं जा है वो बिजिनसमेन हें काफी हद तक सेविंग्स होगी जैसे आने वले दुनों में आप लोगों को जो है बहुत ही फाइदा देखनी को मिल सकता है तो झेले अब बढ़ते हैं आगे स्वास्त्य के दरएब आज जो हैं आप में से काफी हर्द लोगों का जो स्वास्ते है वो बैटर और ठीक रहेगा थोड़ी आलस की स्थिती बनी हुई हैं ऐसे सितारे कह रहे हैं और आराम जादा करने का मन भी हो सकता है लेकिन जादा आलस शरीर के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है दान सिर रलेटीर समस्याओं का इलाज आज आप करवा सकते हैं जिस मिमारी से आप पहले से परिशान थे वहिया जो मौसंद की बदलाव की वज़ा से भी सिर में भारी पन हो सकता है वैसे तो स्वास्त ठीक है चिंता ना करें शिरीर में गर्मी हो सकती है जिसके वज़ों सो है आप बहुत ही अजीब सा महसूस कर सकते हैं इसलिए आपको ठंडी चीजों पर भी थोड़ा जोर देना चाहिए टकने की मोच उत्पादक्ता को प्रभावित कर सकती है आप में से कुछ लोगों को जोडों का दर्द भी आज हो सकता है इस बात का आपको विशेश रूप से ध्यान लखना होगा तो चलिए बात करते हैं आज की उपाए के बारे में आज आप के लिए शेश रूप आए तो सबसे पहले ये रहेगा कि आज आपको गाइतरे मंत्रे या फिर महामरितुजे मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए और साधी साध में अगर आप हल्दी और चंदन का तिलग अपने इश्ट देव जिसको भी आप मानते हैं उसको लगाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा साधी साध में अगर आप दान पुन्य करना चाहते हैं तो गुप्त रूप से दान कीजिए मैं हमेशा से हर बार ही कहती हूँ कि दान गुप्त करें और हाँ अगर आप दान अन कादा करते हैं तो बहुत अच्छा होगा तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लेगी हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चाल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलीगा